नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, साल 2023 का दूसरा सूर्य ग्रहण 14 अक्टूबर 2023 दिन शनिवार को लगने जा रहा है। यह ग्रहण बहुत ही ज्यादा अद्भुत होने वाला है। इस ग्रहण के दौरान तीन ऐसे खास संयोग बनने वाले हैं जो कि लगभग 175 सालों के बाद बन रहे हैं। तो आखिर कौन से ऐसे वह खास संयोग है और ग्रहण के दौरान आपको कौन-कौन सी सावधानियां रखनी है, ग्रहण कौन से नक्षत्र में पड़ रहा है, इसके साथ ही हम लोग ग्रहण का सही समय और सूतक काल क्या होगा, इन सभी के विषय में विस्तार से बात करेंगे। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहण का प्रभाव विशेष रूप से गर्भवती महिलाओं पर पड़ता है। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानी बरतनी होती है। सूर्य ग्रहण के दौरान ग्रहण का दुष्प्रभाव गर्भवती महिलाओं पर रहता है, इसलिए ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को कुछ चीजों का परहेज करना चाहिए। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं का क्या करना चाहिए और क्या नहीं, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक कर दें। दोस्तों, वैज्ञानिकों के अनुसार सूर्य ग्रहण उस स्थिति को कहा जाता है जब सूर्य और धरती के बीच चंद्रमा आ जाती है और यह तीनों एक ही रेखा में होते हैं। ऐसी स्थिति प्रायः अमावस्या के दिन ही पड़ती है। तीनों एक ही रेखा में होने की वजह से सूर्य का प्रकाश धरती तक नहीं पहुंच पाता, बल्कि चंद्रमा के द्वारा सूर्य को ढक लिया जाता है। वहीं पर शास्त्रों के अनुसार सूर्य ग्रहण उस स्थिति को कहते हैं जब सूर्य राहु और केतु के द्वारा ग्रास कर लिया जाता है। माना जाता है इस समय सूर्य कमजोर पड़ जाता है और इस समय के दौरान नकारात्मकता बढ़ जाती है। ऐसे में सूर्य ग्रहण के समय में सभी प्रकार के शुभ कार्य वर्जित माने गए हैं। ऐसे में दोस्तों, सूर्य ग्रहण का समय आपको जरूर जानना चाहिए। दोस्तों, साल 2023 का दूसरा सूर्य ग्रहण आश्विन मास की अमावस्या तिथि पर 14 अक्टूबर 2023 दिन शनिवार को लगेगा। यह एक वलयकार सूर्य ग्रहण होगा, जहां एक तरफ 14 अक्टूबर को साल का पहला सूर्य ग्रहण लगेगा, वहीं पर ठीक इसके 14 दिनों के बाद 28 अक्टूबर को साल 2023 का दूसरा चंद्र ग्रहण लगने वाला है। शास्त्रों में बताया गया है, यदि एक ही माह में 15 दिनों के अंदर दो ग्रहण लगे तो यह बेहद ही अशुभ संयोग माना जाता है। ऐसे में आश्विन मास की अमावस्या तिथि पर जहां एक तरफ सूर्य ग्रहण लग रहा है, तो वहीं पर आश्विन माह के शुक्ल पक्ष पूर्णिमा तिथि पर साल का दूसरा चंद्र ग्रहण लग रहा है। ऐसे में यह दोनों ही ग्रहण बहुत ही ज्यादा अशुभ होने वाले हैं और इस ग्रहण में आपको सावधान रहने की जरूरत है। दोस्तों, आपको बता दें कि यह संयोग कई वर्षों में केवल एक ही बार होता है।
इस ग्रहण में एक और बहुत ही ज्यादा भयानक खतरनाक संयोग है। दोस्तों, आपको बता दें कि 14 अक्टूबर को दिन शनिवार है और 28 अक्टूबर को भी दिन शनिवार है, यानी कि दोनों ही ग्रहण दिन शनिवार को पड़ने वाले हैं। माना जाता है शनिवार को पड़ने वाला ग्रहण बेहद दुर्लभ होता है। दोस्तों, 2023 का दूसरा ग्रहण इसलिए भी बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि यह 14 अक्टूबर को लगने जा रहा है और आप सभी जानते होंगे कि इसके ठीक एक दिन बाद यानी कि 15 अक्टूबर को कलश स्थापना है। दोस्तों, साल 2023 का दूसरा सूर्य ग्रहण कन्या राशि और चित्रा नक्षत्र में पड़ने जा रहा है। चलिए जानते हैं कौन-कौन से ऐसे वह नियम हैं जो कि हमें ग्रहण के दौरान मानना चाहिए। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार ग्रहण के टाइम में कभी भी भोजन नहीं पकाना चाहिए और ना ही भोजन खाना चाहिए। इस दौरान पानी भी नहीं पीना चाहिए। हालांकि जो लोग बच्चे हैं, बुजुर्ग बीमार है, ऐसे व्यक्तियों पर यह नियम लागू नहीं होता है। वह लोग भोजन कर सकते हैं और पानी भी पी सकते हैं। दोस्तों, सूर्य ग्रहण को कभी भी खुली आंखों से नहीं देखना चाहिए। सूर्य ग्रहण के दौरान ग्रहण से बहुत सारी नकारात्मक किरणें निकलती हैं। यह किरणें आपके आंखों को नुकसान पहुंचा सकती हैं। ऐसे में ग्रहण को देखने के लिए हमेशा ही उचित उपकरणों का प्रयोग करना चाहिए। शास्त्रों में कहा गया है कि ग्रहण के दौरान भगवान की किसी भी चीज और मूर्ति आदि को हाथ नहीं लगाया जाता है। ऐसे में तुलसी के पौधे को भी छूना मना होता है। कहते हैं कि सूतक से पहले ही तुलसी के पत्ते तोड़ लें। सूतक से लेकर ग्रहण समाप्त होने तक तुलसी के पौधे को हाथ भी न लगाएं। चंद्र ग्रहण के दौरान खाने पीने की चीजों में तुलसी का पत्ता रख देने से उस पर ग्रहण का प्रभाव नहीं पड़ता। ग्रहण के सूतक शुरू होने से पहले लोगों को खाने पीने की चीजों में खासकर अचार, मुरब्बा, दूध, दही और अन्य खाद्य पदार्थों में तुलसी का पत्ता रख देना चाहिए। ऐसा करने से खाने की चीजों पर ग्रहण का प्रभाव नहीं पड़ेगा। ग्रहण समाप्त होने के बाद तुलसी की पत्तियों को भोजन से निकालकर ही भोजन ग्रहण करना चाहिए। दोस्तों, ग्रहण के टाइम में हमें कभी भी किसी सुनसान जगह पर नहीं जाना चाहिए। माना जाता है सूर्य ग्रहण के टाइम में ऐसी जगहों पर नकारात्मक शक्तियां जैसे कि भूत, प्रेत, चुड़ैल एवं काली शक्तियों का वास होता। दोस्तों, सूर्य ग्रहण के टाइम हमें किसी तिराहे या चौराहे पर पड़ी अनजान वस्तु को अपने घर में नहीं लाना चाहिए। दरअसल ऐसे समय में तांत्रिक लोग अपनी काली शक्तियों को सिद्ध करने के लिए ऐसी जगहों पर रुपया पैसा सिक्का छोड़कर आ जाते हैं।
यह अगर आप अपने घर ले आते हैं तो यह आपको भारी नुकसान पहुंचा सकता है। दोस्तों, सूर्य ग्रहण के टाइम में हमें अपने बाल और नाखूनों को नहीं काटना चाहिए। ऐसा करना शास्त्रों में बेहद अशुभ बताया गया है। सूर्य ग्रहण के टाइम में हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हम अपने ये घर में मौजूद पूजा स्थल में प्रवेश ना करें और ना ही हमें मंदिरों में प्रवेश करना चाहिए। इस दौरान निरंतर गायत्री मंत्र का जाप करते रहना चाहिए। दोस्तों, सूर्य ग्रहण के दौरान किसी भी धारदार अथवा नुकीली वस्तु जैसे कि चाकू, कैंची या फिर सुई जैसी उपकरणों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। इस दौरान कपड़ा काटने या सिलने के लिए सुई और कैंची का प्रयोग नहीं करना चाहिए। इस दौरान फलों को काटने के लिए या फिर सब्जियों को काटने के लिए चाकू का प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, यह सब कुछ ऐसे नियम है जो कि हमें ग्रहण के समय मानना चाहिए। दोस्तों, सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद हमें पानी में गंगा जल मिलाकर के स्नान करना चाहिए। इसके साथ ही हमें अपने घरों में भी गंगा जल का छिड़काव करना चाहिए। अगर दिन का समय है तो भगवान सूर्य को स्नान करने के बाद जल अर्पित करना चाहिए। दोस्तों, क्योंकि यह ग्रहण शनिवार को लग रहा है, तो ऐसे में इस ग्रहण में दान का महत्व बहुत ही ज्यादा बढ़ जाता है। ग्रहण के बाद आपको काली वस्तुओं का दान करना चाहिए, जैसे कि काला कंबल, काला जूता या फिर कोई भी काला वस्त्र आप दान में दे सकते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को ग्रहण नहीं देखना चाहिए। जब भी सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण की खगोलीय घटना घटे तो इस दौरान गर्भवती महिलाओं को भूल कर भी चाकू, कैंची या किसी धारदार चीज का प्रयोग नहीं करना चाहिए। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के खत्म होने के बाद स्नान अवश्य कर लेना चाहिए। इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि ग्रहण के दौरान स्नान नहीं न करें। ग्रहण काल के दौरान गर्भवती महिलाओं को केवल दुर्वा घास हाथ में लेकर बैठकर मंत्रों का जाप करना चाहिए। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को सब्जी काटना, कपड़े सीना जैसे कार्य नहीं करने चाहिए। इससे गर्भस्थ शिशु को शारीरिक दोष हो सकता है। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को सोना नहीं चाहिए। ग्रहण के दौरान खाना पकाना चाहिए और ना ही सजना संवरना नहीं चाहिए। गर्भवती महिला पर ग्रहण का नकारात्मक प्रभाव न पड़ी डे, इसके लिए उन्हें तुलसी का पत्ता जीभ पर रखकर हनुमान चालीसा और दुर्गा स्तुति का पाठ करना चाहिए। ग्रहण खत्म होने के बाद गर्भवती महिला को पवित्र जल से स्नान करना चाहिए। ग्रहण के दौरान मानसिक रूप से मंत्र जाप करने से स्वयं के और गर्भस्थ शिशु के शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य पर सकारात्मक और उत्तम असर पड़ता है। सूर्य ग्रहण के शुरू होने से पहले गर्भवती महिलाएं अपनी लंबी यानी कि सिर से पैर तक की लंबाई का एक धागा ले लें। उसके बाद उसे एक स्थान पर टांग दें। पूरे ग्रहण काल में उसे वहीं रहने दें। जैसे ही ग्रहण समाप्त हो जाए उसे जल में प्रवाहित कर दें।
ऐसी मान्यताएं हैं कि इस उपाय के करने से गर्भवती महिला और शिशु पर बुरा प्रभाव नहीं होता है। चलिए जानते हैं ग्रहण के सही समय और सूतक काल के बारे में। दोस्तों, सूर्य ग्रहण में सूतक काल ग्रहण लगने से ठीक 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है, जबकि चंद्र ग्रहण में यह 9 घंटे पहले शुरू होता है। ग्रहण के सूतक काल के दौरान सभी प्रकार के शुभ कार्य की मनाही होती है। इस दौरान देश भर के तमाम मंदिरों के कपाट बंद कर दिए जाते हैं। अगर आपको ग्रहण लगने का सही समय पता है तो आप उसमें से 12 घंटे घटा करके सूतक काल निकाल सकते हैं। दोस्तों, साल 2023 का दूसरा सूर्य ग्रहण 14 अक्टूबर को रात आठ बजकर तैंतीस मिनट से शुरू हो जाएगा और यह ग्रहण लगभग पाँच घंटे तक चलेगा। ग्रहण की समाप्ति रात दो बजकर पच्चीस मिनट पर होगी, या फिर कहे तो 15 अक्टूबर को सुबह दो बजकर पच्चीस मिनट पर। चलिए अब जानते हैं यह ग्रहण कौन-कौन से देशों में दिखाई देगा। हम लोग इस विषय पर भी बात करेंगे कि ग्रहण के दौरान हमें कौन-कौन सी सावधानियों का पालन करना है। दोस्तों, कलश स्थापना से पहले ग्रहण लगने की वजह से ग्रहण के नियम और भी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं और खास करके ग्रहण के बाद वाले जो भी नियम है, जैसे कि स्नान दान, यह नियम और भी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं ताकि आप पूरी तरह से शुद्ध होकर अगले रोज कलश स्थापना कर सकें या फिर मंदिरों में पूजा पाठ के लिए जा सके। दोस्तों, यह ग्रहण पश्चिमी Africa, North America, South America, Pacific, Atlantic और आर्कटिक में दिखाई देगा। यह ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा। अब ऐसे में सवाल होता है कि क्या हमें इस ग्रहण से जुड़े हुए नियमों का पालन करना है? दोस्तों, क्योंकि भगवान इसलिए केवल एक ही है, तो ऐसे में हमें ग्रहण से जुड़े हुए नियमों का पालन अवश्य करना चाहिए।